नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम national international current affair analysis करने वाले हैं एक नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक का। पूरा नवंबर महीना हम एनालिसिस नहीं कर रहे हैं आज के इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबा हो, हो जाया कर रहा था, तो इसीलिए हमने ये फैसला लिया कि नवंबर महीने के current affairs को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। आज का जो ये लेक्चर है एक नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स होंगे इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे, और जो अगला लेक्चर है वो आपको मिलेगा फ्राइडे को, ठीक। और फ्राइडे को हम 16 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे उन सभी को उस लेक्चर में हम कवर कर लेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि आज का जो ये लेक्चर है एक नवंबर से लेकर 15 नवंबर तक के नेशनल इंटरनेशनल current affair के जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबको यहाँ एनालिसिस करने वाले हैं। इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो मिलेगा टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप direct competition community slash C G P S C search करेंगे, या फिर जो हमारा SSC CHSL वाला ग्रुप है वहां भी आपको पीडीएफ अवेलेबल करा दिया जाएगा, या फिर जो वेबसाइट पे पीडीएफ अवेलेबल कराया जाए, चाहे SSC का हो चाहे cgpsc का हो, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और यह जो लेक्चर है आगामी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। तो आज का जो हमारा सबसे पहला लेक्चर है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। टॉपिक है जी ट्वेंटी समिट ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जिसे आपको बहुत ही ध्यान से करके जाना होगा। और एक इस जी ट्वेंटी समिट में एक डिक्लेरेशन हुआ है, तो उस डिक्लेरेशन के बारे में भी आपको बहुत ही ध्यान से पढ़कर जाना होगा, ठीक है। तो यहां पर एक एक टॉपिक को हम बेहतर तरीके से एनालिसिस करते हैं और जितने भी टॉपिक्स हैं वो सभी आपके आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो ध्यान रखिएगा। सबसे पहले याद रखिएगा यह जी ट्वेंटी का जो 2021 का शिखर सम्मेलन था वो दो दिवसीय था। कब कब? 30 और 31 अक्टूबर को यह शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। इस शिखर सम्मेलन में एक डिक्लेरेशन साइन किया गया जिसे रोम डिक्लेरेशन डिक्लेरेशन का नाम दिया गया, यानी कि रोम घोषणा पत्र। किसकी अध्यक्षता में यह शिखर सम्मेलन हुआ? तो इस वर्ष 2021 का जो शिखर सम्मेलन है किसका, जी ट्वेंटी का, वह इटली की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। अब आपके लिए यहां पर एक सवाल है कि 2022 का जो डी जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन होगा वो किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया जाएगा? और इसके साथ ही हमने कई बार डिस्कस किया है कि 2023 की जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा वो किसकी अध्यक्षता में होगा। इसका जवाब भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। याद रखिएगा 2023 का जो शिखर सम्मेलन जी ट्वेंटी का है, ये मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
और इस जी ट्वेंटी सत्र का जो मुख्य फोकस रहा वो एनर्जी और क्लाइमेट पर खास कर रहा। इसके अलावा महामारी से रिलेटेड कि आने वाले समय में स्वास्थ्य सुविधाओं को कितना बेहतर किया जा सकता है और फिर वर्ल्ड के सामने जैसे कोविड नाइन्टीन का महामारी आया, आने वाले समय में किस प्रकार से चैलेंजेस आ सकते हैं और इन्हीं सब चैलेंजेस पर टोटल 16 सिद्धांतों को शामिल किया गया है, जो कि मुख्य रूप से हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड 16 सिद्धांत है, जिसे रोम डिक्लेरेशन का नाम दिया गया है इस सिद्धांत के अनुसार। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि रोम डिक्लेरेशन किस जी ट्वेंटी समिट में या फिर किस शिखर सम्मेलन में आए मतलब अडॉप्ट किया गया, तो आंसर होगा रोम डिक्लेरेशन जी ट्वेंटी सम्मेलन में अडॉप्ट किया गया। रोम डिक्लेरेशन में कितने सिद्धांतों को शामिल किया गया, अगर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है तो याद रखिएगा 16 सिद्धांत है। ठीक, और इसके अलावा कॉप 26 का रोड मैप भी इसमें तैयार किया गया, जिसे कि हम आगे के टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं। कॉप 26 के बारे में ये क्या है, कहां आयोजित किया गया और ये आखिर है क्या, तो इसके बारे में हम अगले टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि जी ट्वेंटी समिट में इसका रोड मैप जो है वो तैयार किया गया था। अगले टॉपिक पर अगर आप देखोगे तो इस जी ट्वेंटी समिट में भारत की तरफ से कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं की गई, जिसे कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहला जो घोषणा था भारत की तरफ से जी ट्वेंटी सम्मेलन में कि वैक्सीन असमानता को संबोधित करना, यानी कि अगर आप देखोगे तो अफ्रीकन कंट्रीज में चले जाओ या फिर बहुत सारे ऐसे अनडेवलप्ड कंट्री हैं जहां पर वैक्सीनेशन अभी भी शुरू नहीं हुआ है और बहुत ही किल्लत का जो है वैक्सीन को लेकर, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेकर देखा जा रहा है। तो भारत ने एक प्रतिबद्धता जताया है कि 2022 के अंत तक वो पूरी दुनिया को लगभग 5 बिलियन से अधिक वैक्सीन का खुराक जो है वो उपलब्ध कराएगा। और इसके अलावा क्लाइमेट को लेकर भी वन अर्थ वन हेल्थ का यहां पर जो है भारत ने इनिशिएटिव का सामने लोगों के रखा है, जो ग्लोबल लीडर थे, ताकि महामारी महामारी को भी आने वाले समय में अगर इस तरह के कोई महामारी सामने आते हैं तो उसे भी काउंटर किया जा सके और क्लाइमेट चेंज पर भी ध्यान रखा जा सके। जी ट्वेंटी क्या है हमने कई बार डिस्कस किया है, तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि हो सकता है जी ट्वेंटी से रिलेटेड भी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाए। तो जी ट्वेंटी वर्ल्ड बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के जो भी प्रतिनिधि होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन शामिल होता है और इसके अलावा इसमें 19 कंट्रीज भी शामिल होते हैं। ध्यान रखिएगा यह एक अनौपचारिक समूह है, यानी कि इनफॉर्मल समूह है। इनफॉर्मल समूह का मतलब यह है कि इसका किसी प्रकार से कोई हेडक्वार्टर नहीं है, कोई प्रॉपर सचिवालय नहीं है। हर साल किसी न किसी मेंबर जो इसके कंट्रीज जितने भी मेंबर हैं, एक इसकी अध्यक्षता में तो अगले साल किसी और की अध्यक्षता में आयोजित किया जाता है। जी ट्वेंटी समूह दुनिया का प्रमुख उन्नत और उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। अगर आप देखोगे तो टोटल ग्लोबल ट्रेड का 75% ट्रेड जी ट्वेंटी कंट्रीज के मध्य होता है। टोटल इन्वेस्टमेंट का जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट है उसका 85% इन्वेस्टमेंट जी ट्वेंटी कंट्रीज द्वारा किया जाता है। अगर जीडीपी, टोटल ग्लोबल जीडीपी का देखें तो इनके पास 85% जीडीपी है इन 20 कंट्रीज के पास, और यूरोपीय यूनियन भी है इसमें। तो इसका अगर देखें, और अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो यूरोपीय यानी कि जी ट्वेंटी कंट्रीज के पास दो तिहाई जनसंख्या है पूरे ग्लोबल जनसंख्या का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसे आपको ध्यान में रखना होगा। अब इसके मेंबर कौन-कौन से हैं? 20 कंट्रीज। तो जी सेवन समूह द्वारा ही जी ट्वेंटी ग्रुप का जो अवधारणा है वो रखा गया था। तो जी सेवन कंट्रीज में कौन-कौन है? कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। ये ग्रुप पहले जी सेवन हुआ करता था, फिर उन्नीस सौ नाइन्टीज़ के दौर में ये रसिया भी इसमें शामिल हुआ तो जी एट कहलाने लगा। लेकिन क्रीमिया के मामले में 2014 में रसिया को बाहर कर दिया गया तो फिर से यह ग्रुप जो है जी सेवन कहलाने लगा। तो जी सेवन कंट्रीज जी ट्वेंटी में है ही, इसके अलावा ये कंट्रीज भी जी ट्वेंटी का हिस्सा है और ध्यान रखिएगा भारत भी इस जी ट्वेंटी का हिस्सा है और इसके अलावा यूरोपीय यूनियन भी इसमें शामिल होता है। क्लियर है? तो जी ट्वेंटी के बारे में आपको याद रखना है। अगला जो टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक स्कीम है जिसका नाम है डेयरी सहकार योजना। क्या हो रहा है भाई, सीधा हो जाए, ठीक। डेयरी सहकार योजना किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह द्वारा कब शुरू किया गया है? डेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि डेट से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देता है कि डेयरी सहकार योजना कब शुरू किया गया। तो डेट याद रखिएगा 31 अक्टूबर 2021 को इस योजना को शुरू किया गया। इस योजना को कहां शुरू किया गया? तो गुजरात में आणंद नामक एक जगह है जहां पर किसानों की आय को दुगनी करने के उद्देश्य से और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया गया है। और यह योजना जो है 5000 करोड़ रुपए के कुल इन्वेस्टमेंट बजट का योजना है, यानी कि इस योजना में इतने करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अब इसे जो है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन द्वारा सहकारिता मंत्रालय के तहत इन्हीं के सहयोग से, आ, सहयोग से समृद्धि तक के दृष्टिकोण से इसे जो है साकार को लागू करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। और यह योजना जो है अमूल के 75वें स्थापना दिवस के अवसर पर और जश्न मनाने के लिए शुरू किया गया है। अमूल जो है गुजरात के आणंद में स्थित एक भारतीय डेयरी सहकारिता समिति है, तो ये याद रखिएगा। और इसकी स्थापना जो है 1946 में किया गया था। तो कभी-कभी आपसे पूछ लिया, पूछ लेता है कि अमूल क्या है, चार पांच ऑप्शन होंगे, तो सहकारिता, सरकार, भारतीय डेयरी सहकारिता समिति है जिसकी स्थापना जो है 1940 में किया गया था। क्लियर है? आगे बढ़े। अगला जो टॉपिक है, एक नवंबर का दिन बहुत ही खास होता है। क्यों खास होता है? क्योंकि इस दिन सर्वाधिक राज्यों का फाउंडेशन डे मनाया जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि वो कौन सा दिन है जब सर्वाधिक राज्यों का फाउंडेशन डे यानी कि उसके स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो डेट याद रखिएगा एक नवंबर। इस दिन जो है सात राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है। सात राज्य कौन कौन सा है? आंध्र प्रदेश है, हरियाणा है, छत्तीसगढ़ है, केरल है, कर्नाटक है, पंजाब है और मध्य प्रदेश है। दो केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन सा है? तो लक्षद्वीप और पुडुचेरी। एक नवंबर को ये लोग जो है अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। इसी के तहत दो, दो हज़ार इक्कीस में भी एक नवंबर को इन्होंने अपना फाउंडेशन डे है जो मनाया। इससे पहले तमिलनाडु भी एक नवंबर को ही अपना स्थापना दिवस मनाता था, लेकिन तमिलनाडु की सरकार ने 31 अक्टूबर को यह घोषणा किया कि अब इसका स्थापना दिवस जो है तमिलनाडु का जुलाई में मनाया जाएगा। नहीं तो पहले जो है इससे पहले आठ राज्य एक नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया करता था। 30 अक्टूबर को इन्होंने बोला तमिलनाडु ने कि अब हम अपना स्थापना दिवस जो है 18 जुलाई को मनाएंगे। अब यहां पर देखो, ये तो पता है कि ये जो सात राज्य हैं, नीचे कर्नाटक है ना, ध्यान रखिएगा, आपको नहीं दिख रहा होगा। ये जो सात राज्य हैं अपना फाउंडेशन डे कब मनाते हैं? एक नवंबर को। तो केरल कब राज्य बना? 1956 एक नवंबर को। छत्तीसगढ़ 2000 आपका कब? एक नवंबर को ही, सब एक नवंबर वाले हैं। हरियाणा की अगर हम बात करें तो हरियाणा हरियाणा की अगर हम बात करें तो 1966, पंजाब की अगर हम बात करें तो 1950, और ये जो है तीनों 1956 वाले हैं। ये भी आंध्र प्रदेश भी 1956 और जो नीचे कर्नाटक है ये भी 1956। ये सारे जो है 1956 में राज्य बने थे। तो ये भी आपको याद रखना है कि कौन सा राज्य कब गठित किया गया। और ठीक है, नवंबर में दो राज्यों का और स्थापना दिवस मनाया जाता है। कौन कौन सा? एक है आपका झारखंड। झारखंड का भी स्थापना दिवस जो है कब मनाया जाता है? 15 नवंबर को। इसके अलावा एक राज्य और है जिसका स्थापना दिवस आपका नवंबर में ही मनाया जाता है, वो है उत्तराखंड। नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि उत्तराखंड का स्थापना दिवस किस दिवस को मनाया जाता है। क्लियर है? चलिए इसके बाद एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उड़ीसा गवर्नमेंट ने हाल ही में यह फैसला लिया है लिया है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पर अब किसी भी प्रकार से कोई भी रजिस्ट्रेशन शुल्क या किसी भी तरह का कोई भी टैक्स इलेक्ट्रिक व्हीकल अगर आप परचेस करते हैं तो आपको पे नहीं करना पड़ेगा। तो आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सा राज्य हाल ही में इलेक्ट्रिकल व्हीकल को लेकर पूरी तरह से टैक्स फ्री कर दिया है, चाहे वो रजिस्ट्रेशन शुल्क हो चाहे किसी प्रकार से और टैक्स हो। तो राज्य कौन सा होगा? उड़ीसा होगा, जिसने रजिस्ट्रेशन शुल्क में पूर्णतः छूट करने की घोषणा की है। और यह निर्णय क्यों लिया गया है? ताकि इलेक्ट्रिकल व्हीकल को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जा सके और लोग ज्यादा से ज्यादा उसे परचेस कर सके। और यह जो फैसला है 2025 तक के लिए उड़ीसा की सरकार ने लागू किया है। अब ई व्हीकल पॉलिसी की तरफ से अगर हम देखें तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने फेम नामक एक ई व्हीकल पॉलिसी लॉन्च किया था। कब इस व्हीकल पॉलिसी को लॉन्च किया गया था? 1 अप्रैल 2015 को, जिसमें कहा गया था कि 2022 तक इन्होंने टारगेट रखा था कि हम 60 से 70 लाख व्हीकल जो है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल व्हीकल पूरे देश में रोड पर उतारेंगे। और इसी उद्देश्य के साथ में इसे आगे बढ़ाते हुए फेम टू योजना को भी लागू किया गया था। ये जो फेम योजना है इलेक्ट्रिकल व्हीकल को प्रमोट करने के लिए लाया गया था, जिसका पूरा नाम क्या है ये भी याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फेम का पूरा नाम क्या है। तो ये है faster adoption and manufacturing of hybrid and electrical vehicles, यानी कि फेम इंडिया। तो इसका पूरा नाम भी आप याद रखिएगा। और इस फेम योजना के, सेंट्रल गवर्नमेंट के इस योजना के अलावा दिल्ली की सरकार, केरल, गुजरात, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र जैसे राज्यों ने भी ई व्हीकल पॉलिसी को लागू किया है राज्य स्तर पर। ठीक, चलिए अगला जो टॉपिक है वो स्पेस एक्स से रिलेटेड है। स्पेस एक्स के बारे में आपको पता है, यह एक अंतरिक्ष एजेंसी है, निजी अंतरिक्ष एजेंसी है, जिसे कि 2002 में स्थापित किया गया था। किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो इलोन मस्क के द्वारा इसे स्थापित किया गया था, जो कि टेस्ला के भी प्रमुख हैं। ठीक, तो अब इलॉन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स ने स्थानीय ब्रॉडबैंड परिचालन शुरू करने हेतु भारत में 1 नवंबर 2021 से अपना पूर्ण स्वामित्व वाली एक कंपनी को स्थापित किया है। और यह जो कंपनी है स्पेस एक्स की उपग्रह ब्रॉडबैंड शाखा स्टारलिंक का लक्ष्य जो 2022 में निर्धारित किया है उसकी सेवाएं शुरू करने का है। तो कौन सी कंपनी है, इस कंपनी का नाम क्या है, इस बात पर भी फोकस रखिएगा। इस कंपनी का नाम दिया है SSCPL, यानी कि Starlink satellite communication private limited. आगे ये भी आपको समझना होगा कि आखिर ये स्टारलिंक है क्या। तो इस कंपनी को जो है 1 नवंबर 2021 को ही भारत में गठित किया गया था। अब स्टारलिंक आप स्पेस एक्स का एक प्रोजेक्ट है जो कि पूरे स्पेस में इसका लक्ष्य है 1600 से भी अधिक उपग्रह को स्थापित करना, जो कि इस तरह से पूरी दुनिया को एक लिंक में कनेक्ट करने की योजना है, ताकि पूरी दुनिया को इस प्रोजेक्ट के तहत हाई स्पीड इंटरनेट उपलब्ध कराया जा सके। तो ये स्टारलिंक जो प्रोजेक्ट है इंटरनेट उपलब्ध कराने के उद्देश्य से एलोन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स द्वारा सोलह सौ से भी अधिक सैटेलाइट स्पेस में छोड़े जाने की योजना है। क्लियर है? तो भारत में इन्होंने किस तरह से अपना इन्वेस्टमेंट किया है ये भी आपको याद रखना होगा। और जब भी हम स्पेस एक्स की बात करते हैं तो फाल्कन सीरीज के रॉकेट जो है स्पेस एक्स के द्वारा ही, आ, कई बार हमने फाल्कन सीरीज के रॉकेट के बारे में पढ़ा है, तो ध्यान रखिएगा स्पेस एक्स का ही वो रॉकेट है। कई बार यहां से क्वेश्चन पूछा भी गया है। ठीक, अगला जो क्वेश्चन है वो भारत की पंचामृत रणनीति से संबंधित है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की पंचामृत रणनीति या फिर पंचामृत स्ट्रैटेजी क्या है या किससे संबंधित है, कुछ ऑप्शन होंगे, उसमें से एक ऑप्शन सही आपको चुनना होगा। तो इसके बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे। ग्लासगो में आयोजित किया जा रहा है ग्लोबल क्लाइमेट मीट, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का जो छब्बीसवां बैठक है वो स्वीडन के ग्लासगो में आयोजित किया गया। और पहले दिन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस मीटिंग में दुनिया को 1.5 डिग्री सेल्सियस के लक्ष्य को हासिल करने में मदद करने के लिए पंचामृत नामक एक स्ट्रैटेजी को अपनाने को कहा है या फिर अनुरोध किया है या फिर प्रस्ताव रखा है। तो ये पंचामृत स्ट्रैटेजी है क्या? तो अगर हम भारतीय संस्कृति में देखें तो पंचामृत किसे कहा जाता है? इसका अर्थ होता है पांच अमृत। जैसे हम लोग घर में किसी के पूजा पाठ होता है या फिर अगर किसी के घर में सत्यनारायण भगवान का कथा होता है तो आपको पंचामृत दिया जाता है पहले। तो इस पंचामृत में क्या-क्या मिला हुआ होता है? दूध होता है, दही होता है, घी होता है, शहद होता है और गुड़ होता है। इनका जो मिश्रण होता है वो पंचामृत कहलाता है। तो अब भारत ने जो पंचामृत का स्ट्रैटेजी बनाया है जिसमें से सबसे पहला है गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता को 2030 तक 500 गीगावाट तक करना, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाकर 2030 तक भारत कहता है कि यहाँ पर 500 गीगावाट का लक्ष्य जो है वो अडॉप्ट करेगा। अभी भारत 200 से 200 गीगावाट से अधिक जो है वर्तमान समय में रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है। इसके अलावा 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी के साथ अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं का 50% पूरा करना है, यानी कि अगर अभी भारत जितना भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है, जितना भी यूज कर रहा है, तो वो कहता है, भारत कहता है कि 2030 तक हम 50% पूरी तरह से रिन्यूएबल एनर्जी को यूज करना शुरू कर देंगे। 2030 तक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी करेगा भारत। पंचामृत में ये इसका तीन पॉइंट है। पंचामृत में पांच पॉइंट भारत ने प्रस्ताव के रूप में रखे हैं। चौथा है 2030 तक अपनी कार्बन तीव्रता में 45% की कमी करेगा। और पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट है जिसकी चर्चा भी बहुत जोरों शोरों से हुआ था, और यहां पर पांचवा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जिसमें प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी मोदी जी द्वारा कहा गया कि 2070 तक भारत जो है नेट जीरो एमिशन वाला देश बन जाएगा, यानी कि जीरो परसेंट जो है वो यहां कार्बन का एमिशन होगा।
2070 तक। तो ये बहुत ही चर्चा में रहा, आप ध्यान रखिएगा अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कहा गया कि भारत जीरो नेट एमिशन वाला देश बन जाएगा, तो कब तक बन जाएगा? तो याद रखिएगा 2070 तक। ठीक, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कॉप 26 के मीटिंग में कहा गया। तो अब कॉप 26 या 2021 का संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन भी इसे आप कह सकते हैं। इसका संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का 26वां संस्करण था, इसे कॉप 26 कहा जाता है, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26। 31 अक्टूबर को स्कॉटलैंड, सॉरी मैंने स्वीडन बोला था, ये स्कॉटलैंड के ग्लासगो में शुरू हुआ और 12 नवंबर 2021 को समाप्त हुआ। और यह पेरिस समझौता के पक्षों की तीसरी बैठक है, यानी कि पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट जब किया गया था 2016 में, तो वो उसके बाद ये जो है तीसरी बैठक है। अब कॉप 27 यानी कि अगला कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का बैठक होगा, वो कहां होगा? तो मिस्र में होगा। कब? 2022 में। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़े। अगला जो टॉपिक है one sun one world one grid. क्या है ये? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोलर एनर्जी की व्यवहार्यता यानी कि इसमें विजिबिलिटी लाने के लिए, सुधार लाने के लिए 2 नवंबर 2021 को one sun one world one grid का आह्वान किया है, यानी कि एक नारा दिया है। इस अवसर पर उन्होंने यह भी घोषणा किया कि भारत जो है, भारत की जो स्पेस एजेंसी है इसरो, जल्द ही दुनिया को एक कैलकुलेटर प्रदान करने वाला है जो बताएगा कि आपके यहां सोलर एनर्जी की क्षमता किस प्रकार से है और इसका उपयोग आप किस तरह से कर सकते हैं। और सौर ऊर्जा की चुनौती से निपटने के लिए ही one sun one world one grid जो है वो समाधान होगा आने वाले, अगर सोलर एनर्जी को प्रोड्यूस करना है, इसे बेहतर तरीके से उपयोग करना है तो ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का कहना है। इसका शॉर्ट फॉर्म भी याद रखिएगा, O S O W O G, यानी कि world one sun one world one grid. ठीक, और इस परियोजना को दुनिया भर में सौर ऊर्जा की आपूर्ति के लिए ट्रांसनेशनल बिजली ग्रिड की स्थापना करने के बारे में भी इस प्रोजेक्ट का एक रूप है। और इसका जो विजन है वो विजन दिया गया है द सन नेवर सेट्स, और यह किसी भी समय किसी भी भौगोलिक स्थिति पर दुनिया भर में किसी भी समय स्थिर है। कहने का मतलब है कि सोलर एनर्जी अगर पूरे दुनिया की कनेक्टिविटी से जोड़ना है तो एक देश में हो सकता है कि दिन में सोलर एनर्जी हो और एक जगह पे अंधेरा हो, क्योंकि रात के समय में वहां पर सोलर एनर्जी नहीं मिल पाता, तो वहां पर इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होगा। तो पूरी दुनिया में कभी ना कभी सूर्य उदय तो रहता ही है, क्योंकि इंडिया में अगर दिन है तो कहीं और रात है, कहीं और रात है तो इंडिया में दिन है। तो इस तरह से अगर one sun one world one grid के जरिए अगर सोलर एनर्जी को कनेक्ट कर पूरी दुनिया में उपयोग किया जा सके तो ये एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव होगा और दुनिया के लिए काफी फायदेमंद होगा। और यह भारत द्वारा शुरू की गई सबसे महत्वाकांक्षी योजना में से एक है ग्लोबल लेवल पर। और आर्थिक दृष्टि से या फिर अन्य प्रोस्पेक्टस से अगर देखें तो यह भारत के लिए काफी फायदेमंद है। इसे तीन चरण में डिवाइड किया गया है, one sun one world one grid को। पहला चरण, इसमें एशियाई कॉन्टिनेंट के भीतर ही संपर्क स्थापित किया जाएगा। दूसरा चरण जो है इसमें अफ्रीकन कंट्रीज को जोड़े जाने की बात कही गई है। और तीसरा चरण जो है ग्लोबल इंटरकनेक्शन शामिल होगा तीसरे चरण में। तो शुरुआत भी इसे तीन चरणों में किया जा रहा है। पहला चरण किस प्रकार से होगा, दूसरा चरण और तीसरा चरण याद रखिएगा। अगला जो टॉपिक है, हमने सुना है United Nation World sorry UNESCO World Heritage Site. तो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में अभी तक भारत के कितने हेरिटेज हैं? 40। आखिरी वाला कौन सा है? तो आखिरी वाला है धौलागिरी। कहां स्थित है धौलागिरी? आपका गुजरात में स्थित है, ठीक। और ये धौलागिरी क्या है? तो धौलागिरी जो है वो हड़प्पा सिटी है, ठीक। तो आखिरी यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में धौलागिरी को शामिल किया गया। वर्तमान समय में वर्ल्ड हेरिटेज साइटों की संख्या भारत में 40। अब ये क्या है क्रिएटिव सिटी नेटवर्क यूनेस्को का? तो 8 नवंबर 2021 को श्रीनगर को, नाम याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, श्रीनगर को यूनेस्को के रचनात्मक शहरों के नेटवर्क यानी कि यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शामिल किया गया है। और यूनेस्को ने श्रीनगर के शिल्प और लोक कलाओं के रचनात्मक शहर यानी कि creative city of craft and folk arts के रूप में नामित किया है। यूनेस्को जो है अलग अलग साइट्स को अलग अलग नाम देता है, जैसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट को भी यूनेस्को द्वारा संरक्षण प्रदान किया जाता है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी जो है यूनेस्को द्वारा ही नामित किया जाता है। और उसी की तरह एक और है क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क, जहां पर किसी न किसी चीज का महत्व है, चाहे रहने खाने का महत्व हो सकता है, खाने पीने का हो सकता है, वहां की कलाओं का हो सकता है। तो इस तरह से यूनेस्को द्वारा क्रिएटिव सिटीज का भी एक अलग से कैटेगरी चलाया जाता है, जैसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का चलाया जाता है। तो श्रीनगर को किस क्षेत्र में दिया गया है क्रिएटिव सिटी का नाम? तो याद रखिएगा शिल्प और लोक कला के क्षेत्र में। इसके अलावा भारत में अभी चेन्नई और वाराणसी एक दो ऐसा शहर है जिसे संगीत के रूप में क्रिएटिव सिटी के रूप में यूनेस्को ने नामित किया है। जयपुर को शिल्प और लोक कलाओं के रूप में, जैसे श्रीनगर को यूनेस्को के शहरों में शामिल किया गया, और मुंबई को फिल्म के यूनेस्को शहर में शामिल किया गया है। तो यहां पांच और एक छह। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में भारत के कुल कितने राज्य शामिल हैं, सॉरी कितने शहर शामिल हैं, तो आंसर होगा छह, ठीक। और इसी तरह से वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कितने शामिल हैं? चालीस, याद रखिएगा। और हैदराबाद भी एक नाम याद रखिएगा। टोटल कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, हाँ ठीक है। और हैदराबाद जो है गैस्ट्रोनॉमी यानी कि खाने पीने के मामलों में यूनेस्को द्वारा क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शामिल किया जा चुका है। तो इस तरह से छह क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शहर हैं।
अगला जो है टेली लॉ। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा यूनेस्को के बारे में भी आप ध्यान रखिए कि यूनेस्को का पूरा नाम क्या है, United Nation Educational and Scientific Cultural Organisation. Establish कब किया गया? 16 नवंबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर इसके हेडक्वार्टर का नाम है, जो कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में स्थित है। क्लियर? तो यूनेस्को के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अगला जो टॉपिक है टेली लॉ ऑन व्हील्स। तो अगला जो हमारा टॉपिक है वो है टेली लॉ ऑन व्हील्स अभियान के बारे में। क्या है ये? तो न्याय विभाग द्वारा इसे शुरू किया गया है। कब शुरू किया गया? 8 नवंबर 2021 को। डेट याद रखिएगा। आजादी के अमृत महोत्सव के समारोह में शामिल होकर सप्ताह भर चलने वाले टेली लॉ ऑन व्हील्स अभियान को शुरुआत किया गया है और यह अभियान 8 नवंबर से लेकर 14 नवंबर 2021 तक चलेगा। ऑब्जेक्टिव क्या है? तो जरूरतमंद लोगों तक, जिन तक न्याय नहीं पहुंच पाता, इस अभियान के जरिए उन तक न्याय पहुंचाना। अगर उन्हें वकीलों की जरूरत है तो उन्हें वकील उपलब्ध कराना, अगर किसी प्रकार के जानकारी की जरूरत है उन्हें तो इस अभियान के तहत उन तक सटीक जानकारी पहुंचाना और उनके हक के बारे में, उनके अधिकारों के बारे में जागरूकता करना इस अभियान का मेन उद्देश्य था। यानी कि न्याय के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में उन्हें इंपावर करने के लिए टेली लॉ ऑन व्हील्स अभियान को शुरू किया गया है। क्लियर है? ये देखिए इस तरह से है, कब से कब तक चलाया गया, तो 8 से 14 नवंबर। कानूनी सलाह के लिए पंजीकरण आप करा सकते हैं, वकीलों को भी यहां पर आपको उपलब्ध कराया जा रहा था इस अभियान के जरिए। अगला जो टॉपिक है वो है आरबीआई ने एक फर्स्ट ग्लोबल हैकथॉन को लॉन्च किया है और ये आरबीआई का पहला ग्लोबल हैकथॉन है और इसमें डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए अगर आप इसमें पार्टिसिपेट हुए थे तो फर्स्ट प्राइज के तौर पर आपको 40 लाख रुपए प्रदान होता। अगर आप इस हैकथॉन को जीतते तो फर्स्ट प्राइज आपको 40 लाख और सेकंड प्राइज आपको 20 लाख रुपए प्रदान होता। तो भारतीय रिजर्व बैंक का डिजिटल भुगतान पर, डिजिटल पेमेंट पर फोकस करने के लिए, उसमें और इंप्रूवमेंट लाने के लिए इस हैकथॉन को शुरू किया गया था, जिसका नाम था HARBI नगर, यानी कि हरबी नगर भी आप इसे कह सकते हैं। और हरबी नगर 2021 इसका पूरा नाम था इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन। तो इस हैकथॉन का पूरा नाम दिया गया हरबी नगर 2021 इनोवेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। इस नामक हैकथॉन को शुरू किया गया, ये ग्लोबल हैकथॉन था। तो इसका थीम भी खासकर आप लोग याद रखिएगा, इसका थीम है स्मार्टर डिजिटल पेमेंट। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आरबीआई का पहला वैश्विक हैकथॉन जिसका नाम है हरबी नगर 2021 इनोवेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन का थीम क्या था, तो स्मार्टर डिजिटल पेमेंट्स के थीम पर ये आधारित था। और जैसे मैंने बताया कि कब से कब तक रजिस्ट्रेशन हुआ, तो ये 15 नवंबर 2021 से चला और 15 दिसंबर 2021 तक। और इस रजिस्ट्रेशन के बाद जिन्होंने भी इस क्षेत्र में डिजिटल पेमेंट के क्षेत्र में बेहतर सुधार के लिए सुझाव दिया या फिर अपने इनिशिएटिव उनके सामने रखे या डिजिटल पेमेंट को जहां तक नहीं पहुंच पाया है वहां तक पहुंचाने के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव लिया जा सकता है, उसके आधार पे फर्स्ट प्राइज जो है 40 लाख रुपए और सेकंड प्राइज जो है 20 लाख रुपए प्रदान किया गया। क्लियर। अगला जो टॉपिक है राज्यपाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि उपराज्यपालों का प्रत्येक वर्ष की तरह इस वर्ष भी सम्मेलन की आयोजित किया गया और यह राज्यपाल और उपराज्यपालों का जो है इक्यावनवां सम्मेलन आयोजित किया गया है, जिसमें राज्य के राज्यपाल और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपालों ने हिस्सा लिया। और इसकी अध्यक्षता जो है प्रत्येक वर्ष किसके द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। और रामनाथ कोविंद ने जी की अध्यक्षता में यह चौथा सम्मेलन आयोजित किया गया था। और ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इक्यावनवां सम्मेलन था। यह एक पारंपरिक सम्मेलन होता है जहां पर राज्यपाल और उपराज्यपाल बैठते हैं, जिसकी अध्यक्षता किसके द्वारा किया जाता है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। और यह सम्मेलन एक परंपरा है, एक बैठक होता है जहां पर राज्यों से रिलेटेड, केंद्र शासित प्रदेशों से रिलेटेड बातचीत चलती है। और यह उन्नीस सौ उनचास से अभी तक चलता आ रहा है। पहला सम्मेलन जो है उन्नीस सौ उनचास में आयोजित किया गया था। ठीक, अगला कॉप 26 जलवायु परिवर्तन पर हमने पढ़ा, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 जो मीटिंग हुआ उसके बारे में। अब उसी मीटिंग के तहत जलवायु परिवर्तन सूचकांक भी जारी किया जाता है, कुछ कुछ फैक्ट्स जो हैं वहीं से उठाए जाते हैं। तो ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, याद रखिएगा क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क, इसके अलावा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट के सहयोग से जर्मन वॉच द्वारा जो है जलवायु परिवर्तन सूचकांक प्रत्येक वर्ष रिलीज किया जाता है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडेक्स होता है, यहां से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। कब रिलीज किया गया, 10 नवंबर को प्रकाशित किया गया। अब जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र के फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि United Nation Framework Convention on Climate Change के लिए कॉप 26 की तरफ से रिपोर्ट जारी की गई। जर्मन वॉच रिपोर्ट जारी करता है और इस सूचकांक में भारत 10वें रैंक पे बरकरार है। 2020 में भी भारत को टेंथ रैंक ही मिला था और 2019 में भारत 9वें स्थान पे था और इस वर्ष भी भारत 10वां रैंक प्राप्त किया है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भारत का रैंक डायरेक्ट पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा।
और इस रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका को बहुत ही कम रेटिंग मिला है, क्योंकि कहा जाता है कि सबसे ज्यादा अगर कोई कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है तो अमेरिका द्वारा किया जाता है। तो छियासठ देशों में पचपनवें स्थान पर रखा गया है अमेरिका को। डेनमार्क 76.92% के साथ में पहले स्थान पे है और डेनमार्क के बाद स्वीडन दूसरे स्थान पे और इसके बाद नॉर्वे का नंबर आता है। तो पहला कौन सा कंट्री? डेनमार्क, याद रखिएगा। दूसरा कौन सा? स्वीडन। तीसरा कौन सा? नॉर्वे। भारत दसवें स्थान पे है। और ये ग्लोबल रैंकिंग है, वहां पर भारत का भी रैंकिंग दिया गया है। 2014 से 2021 तक के भारत की स्थिति किस प्रकार से है। जब आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे टेलीग्राम से तो वहां पर इन कंट्रीज की रैंकिंग और इसके अलावा भारत की रैंकिंग भी आप वहां पर देखिएगा। चलिए अगला जो टॉपिक है, भारत ने अंटार्कटिका के लिए इक्यालीसवां वैज्ञानिक अभियान को हाल ही में लॉन्च किया है। यह भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अंटार्कटिका क्षेत्र में आपको पता है कि बहुत ही ज्यादा ठंड पड़ती है, सबसे ज्यादा ठंड पड़ती है, बहुत ही आइस वहां पर ग्लेशियर होते हैं और अलग अलग कंट्रीज वहां पर अपना रिसर्च अभियान चलाती रहती है। तो भारत भी अपना इक्यालीसवां वैज्ञानिक अभियान जो है अंटार्कटिका के लिए इसने लॉन्च किया। तो आज का ही हमारा लास्ट का टॉपिक है, तो देखिएगा अंटार्कटिका के लिए भारत ने इक्यालीसवें वैज्ञानिक अभियान को लॉन्च किया है। तो कौन से क्रम का लॉन्च किया आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इक्यालीसवां। और इस अभियान के पहले बैच में तेईस वैज्ञानिक और सहायक कर्मचारियों को शामिल किया गया। अब देखिए अंटार्कटिका में भारत ने तीन स्टेशन स्थापित किए हैं। सबसे पहला स्टेशन है भारत का, या आप कहो कि सबसे पहले जो भारत ने स्टेशन स्थापित किया उसका नाम है दक्षिणी गंगोत्री। ये अभी वर्क नहीं कर रहा है, ये सबसे पहला था, इसे स्थापित किया गया था 1983 में। इसके बाद भारत ने जो है एक मैत्री नाम का स्टेशन स्थापित किया, जहां पर ये अभी इक्यालीसवें वैज्ञानिक अभियान के तहत यहीं पर पहुंचे हैं। तो मैत्री स्टेशन को भारत ने स्थापित कब किया? 1988 में। और इसके अलावा तीसरा स्टेशन अंटार्कटिका में भारत ने स्थापित किया जिसका नाम है भारती, ये 2012 में स्थापित किया। ये दोनों स्टेशन अभी कार्य कर रहे हैं, ये कार्य नहीं कर रहा है। तो अंटार्कटिका में भारत द्वारा अब तक तीन स्टेशन स्थापित किए गए, तीनों का नाम याद रखिएगा, गंग, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। तो अभी वाला जो दल है वो मैत्री स्टेशन पे पहुंचा है, ठीक है। इसके अलावा कुछ और अदर फैक्ट्स हम देख लेते हैं। इस अभियान के प्रमुख कार्यक्रम किस प्रकार से रहे, तो पहला कार्यक्रम भारतीय स्टेशन पर अमेरी आइस सेल्फ का भूवैज्ञानिक अन्वेषण करना है। मैत्री के बाद वो भारतीय स्टेशन पे जाएंगे और यहाँ पर जियोलॉजिकल जो भी रिसर्च है वो यहाँ पर किया जाएगा, ताकि आने वाले समय में अंटार्कटिका और भारत के बीच में कड़ी का पता लगाया जा सके, क्लाइमेट चेंज किस प्रकार से होता है, किस प्रकार से ग्लेशियर लगातार पिघल रहे हैं, तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज का किस प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है, इन सारी चीजों का आकलन होगा। और दूसरा कार्यक्रम है मैत्री के पास 500 मीटर बर्फ के कोर में ड्रिल करना और ड्रिल करके वहां पर रिसर्च करना और पता लगाना ग्लेशियर्स के बारे में और भी डिफरेंट टाइप्स के क्लाइमेट चेंज के बारे में। तो ये भारत के कार्यक्रम है। दो कार्यक्रम, पहला कार्यक्रम जो है वो भारतीय स्टेशन पे है और दूसरा कार्यक्रम मैत्री स्टेशन पे है। किस प्रकार से है आप यहाँ पर सारी चीज़ों से समझ सकते हैं। और ये संपूर्ण अंटार्कटिका कार्यक्रम का जो मैनेजमेंट है और National Centre for Polar and Ocean Research जो कि स्थापित है गोवा में, इसी के द्वारा कंट्रोल किया जा, जाता है। यानी कि National Centre for Polar and Ocean Research, जिसे कि 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे में आज से 23 साल पहले इन्हीं सब रिसर्च के लिए स्थापित किया गया था, जो कि वास्को डी गामा कहाँ स्थित है? गोवा में स्थित है, वहीं इसका हेडक्वार्टर स्थित है। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। जो नेक्स्ट वाला लेक्चर होगा उसमें हम सोलह नवंबर से लेकर तीस नवंबर तक के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। और ये लेक्चर आपको कब मिलेगा? इसी फ्राइडे को। ठीक, चलिए।